हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी तुला राशि या तुला लग्न है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि ये घटनाएं घटित होंगी, जैसे आप आपने थंबनेल में पढ़ा ही होगा। ये घटनाएं कौन सी घटनाएं हैं जो कि आपके साथ इस फरवरी के महीने में घटित होने वाली हैं। ये फरवरी का महीना आपको क्या रिजल्ट देने वाला है, ग्रहों की क्या स्थितियां हैं, ये घटनाएं कब घटित होंगी, कैसे घटित होंगी, आइए जानते हैं। और साथ में कई राजयोग बनने जा रहे हैं और दुर्योग भी बनने जा रहे हैं, उनका क्या प्रभाव होगा। और बहुत लोग शनि से डरे हुए, शनि अस्त होने जा रहे हैं, साथ में उसका भी रिजल्ट जानेंगे। तो प्रिय दर्शकों, सबसे पहले हम जान लेते हैं ग्रहों की स्थिति। तो सूर्य अभी मकर राशि में गोचर कर रहे हैं, तेरह फरवरी को कुंभ राशि में गोचर करना प्रारंभ करेंगे। और चंद्रमा की बात की जाए तो चंद्रमा सवा दो दिन में ही अपना राशि परिवर्तन करते रहते हैं। और मंगल पाँच फरवरी को ही अपना राशि परिवर्तन करके और मकर राशि में गोचर करना प्रारंभ कर देंगे। बुध की बात करें तो बुध एक फरवरी को ही राशि परिवर्तन कर चुके हैं और ये फिर से फरवरी में ही 19 फरवरी को राशि परिवर्तन करेंगे। तो अभी मकर राशि में गोचर कर रहे हैं, एक तारीख को जो राशि परिवर्तन हुआ है, फिर मकर राशि से कुंभ राशि में 19 फरवरी को गोचर करना प्रारंभ कर देंगे। शुक्र की बात करें और ये बृहस्पति, बृहस्पति की बात करें तो बृहस्पति मेष राशि में गोचर कर रहे हैं और शुक्र 12 फरवरी को राशि परिवर्तन करेंगे और मकर राशि में गोचर करना प्रारंभ कर देंगे। शनि अपनी ही राशि कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं और राहु मीन राशि में और केतु कन्या राशि में गोचर कर रहे हैं। तो ये है ग्रहों की स्थिति। आइए जान लेते हैं ये जो ग्रह स्थितियां बन रही हैं इनसे कौन से राजयोग और कौन से दुर्योग बन रहे हैं। तो राजयोगों की बात की जाए तो कला योग, मैकेनिक योग, लक्ष्मी नारायण योग, व्यापार योग, बुधादित्य योग और साथ में रोचक पंच महापुरुष योग भी बनने जा रहा है। इस फरवरी के महीने में बड़ा ही ये दिव्य राजयोग है जो कि तुला राशि वालों के लिए बना हुआ है और बहुत अच्छे रिजल्ट देने वाला है। आपके जीवन में बड़े बदलाव होने वाले हैं, बड़ी घटनाएं घटने वाली हैं। परंतु पूरी जानकारी के लिए पूरा वीडियो देखिएगा, क्योंकि फिर बहुत लोग कमेंट करते हैं कि आपने जैसा बताया वैसा कुछ हुआ कुछ नहीं हुआ।
क्योंकि आप जब पूरा सुनेंगे तभी आप समझ पाएंगे कि हाँ क्या घटित होगा, क्या घटित नहीं होगा। हम उपाय भी जानेंगे। तो प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो आपके जीवन में यदि अभी तक करियर को लेके आप बहुत ज़्यादा परेशान थे, जिनके पास जॉब नहीं है, यदि आप जॉब लेस हैं तो तैयार हो जाइए कि आपके जीवन में अब अवसर प्राप्त होने वाला है और आप फिर से नौकरी के लिए, जॉब के लिए इंटरव्यू दे सकते हैं, प्रयत्न कर सकते हैं, तो आपको जॉब मिलेगी। और यदि आप जॉब करना, कर रहे हैं प्रेजेंट में, आप चाहते हैं कि आपका प्रमोशन हो जाए या सैलरी में बढ़ोतरी हो जाए या आप अपना जॉब चेंज करना चाहते हैं, ये बहुत अच्छा मौका है, इस समय आप कर सकते हैं। इसके अलावा जॉब में यदि परेशानी है, आप चाहते हैं कि जो कर रहे हैं, जहां कर रहे हैं वहीं करते रहें, परंतु ये जो समस्याएं हैं, प्रेशर बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा टारगेट दिया जाता है, तो ये सब चीज़ें थोड़ा सा आसान हो जाए। जॉब में राजनीति यदि आपके साथ हो रही है तो वो दूर हो जाए। तो अब ये समय है कि आप जो है तो प्रयत्न कर सकते हैं, अपने प्रमोशन के लिए बॉस से बात कर सकते हैं, सैलरी बढ़ाने के लिए बात कर सकते हैं। जॉब के दृष्टि से ये समय बहुत अच्छा रहने वाला है। इसके अलावा प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो आपके जीवन में यदि सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए कोई भी काम है तो उन्हें करने के लिए आप प्रयत्न कर सकते हैं। पूरी तरह तो नहीं, परंतु थोड़ी पहले से तो बेहतर स्थिति आपको देखने को जरूर मिलेगी। इसके अलावा प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो आपके जीवन में दाम्पत्य जीवन में खासकर यदि वाद विवाद की स्थिति बनी हुई थी, दाम्पत्य जीवन में आए दिन लड़ाई झगड़े लगे रहते थे, आए दिन समस्याएं एक न एक समस्या बनी रहती थी, तो अब इस समय आपको दाम्पत्य जीवन में प्रेम देखने को मिलेगा और ये जो वाद विवाद की स्थिति थी ये दूर हो जाएगी। परंतु इस बात को भी ध्यान में रखना चाहिए कि शनि की भी दृष्टि है, तो आगे हम समझेंगे। तो प्रिय दर्शकों, यदि आप व्यापारी हैं, पार्टनरशिप में व्यापार करते हैं, तो आपके लिए इस समय धन वृद्धि के योग बन रहे हैं। व्यापार को बढ़ाने के लिए आप पूरी तरह प्रयत्न कर सकते हैं। जिन लोगों का व्यापार रुका हुआ था वो लोग प्रयत्न कर सकते हैं अपने व्यापार को पुनः रीस्टार्ट करने के लिए। तो ये मौका है। इस समय आप यदि प्रयत्न करते हैं तो संभावनाएं पूरी पूरी दिखाई दे रही हैं कि आपका व्यापार, आपका कारोबार बेहतर स्थिति में आ जाए। <clears throat> इसके अलावा प्रिय दर्शकों, यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन में धन की स्थिति जो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई थी, धन आने के मार्ग बंद हो गए थे, तो अब प्रयत्न करिए, धन आने के मार्ग खुलेंगे, जरूर कोई न कोई रास्ता मिलेगा जिससे धन आगमन हो सके। और यदि आपके कोई ड्रीम थे, आपके सपने थे, आपकी इच्छाएं थी, वो अब पूरी होने जा रही हैं। इस समय बहुत पुरानी स्थितियों में यदि आप फंसे हुए थे कि ऐसा हो जाए वैसा हो जाए, आप सोचते थे कि ऐसा एक बार मौका मिल जाए कि मैं जो चाहता हूँ, मेरे जो काम अटके हुए हैं वो हो जाएं, तो ये मौका है। इस समय आप अपने कामों को करने की कोशिश करिए तो आपको ज़रूर सक्सेस मिलेगी। इसके अलावा प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो आपके बड़े भाई बहनों का सहयोग मिलेगा, छोटे भाई बहनों के प्रति प्रेम बढ़ने वाला है और साथ में आपके जीवन में यदि रोग बाधाएं बहुत ज़्यादा परेशान कर रही थी तो रोग बाधाओं से भी मुक्ति आपको <clears throat> मिलने वाली है। और प्रिय दर्शकों, यदि घर परिवार में कहीं ना कहीं वाद विवाद की स्थिति अभी तक बनी हुई थी तो वाद विवाद की स्थिति से भी काफ़ी हद तक आपको छुटकारा मिलेगा। पैतृक संपत्ति से संबंधित समस्याएं भी दूर होंगी और घर परिवार में आपस में लोगों का एक दूसरे का सहयोग प्राप्त होने वाला है। तो प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो ये बहुत सारे लाभ प्राप्त होने वाले हैं। इसके अलावा और भी कुछ बातें हैं लग्जरी से संबंधित, यदि आप कुछ चाहते हैं प्रॉपर्टी का खासकर काम करना, और यदि आप प्रॉपर्टी डीलर हैं या ब्रोकर हैं तो ये बहुत अच्छा मौका है कि अपने आप को आप ऊंचाइयों में ले जाना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि मैं उस ऊंचाई तक पहुंच जाऊं कि मेरा भी नाम हो, तो ये समय है, इस समय आप प्रयत्न कर सकते हैं। और जो लोग प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं या खुद का घर बनाना चाहते हैं या प्रॉपर्टी आप सेल करना चाहते हैं, बहुत लोग प्रयत्न करते रहते हैं, प्रॉपर्टी सेल नहीं होती है। इस समय प्रयत्न यदि किया जाए तो संभावनाएं पूरी पूरी दिखाई दे रही कि प्रॉपर्टी से संबंधित काम हो जाएंगे। राजनीति में जो लोग काम करते हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा समय है, राजनीति में भी सफलताएं देखने को मिलेंगी। किसी मित्र से मुलाकात होने की संभावना है फरवरी के महीने में। ऐसा कोई मित्र जिससे आप बहुत समय से आप चाहते हैं कि मुलाकात हो जाए, बात हो जाए, तो मुलाकात या बात हो सकती है। क्योंकि आज के समय में तो लोग फिजिकली तो कम ही मिलते हैं, डिजिटली ज़्यादा मिलने की कोशिश करते हैं। तो या तो फिजिकली या तो डिजिटली किसी न किसी प्रकार से आपके मित्र से मुलाकात होने की संभावनाएं दिखाई दे रही हैं।
तो प्रिय दर्शकों, अब देखा जाए तो हमने, हमें जो रिजल्ट मिलने वाला है वो तो हमने देख लिया, सुन लिया, परंतु अब सावधानी क्या है ये बहुत जरूरी है सुनना। सावधानी के रूप में देखा जाए तो आपके जीवन में <clears throat> आप दाम्पत्य जीवन में खासकर मैंने बताया कि अच्छा है, परंतु साथ में इस बात का भी ध्यान रखना है कि शनि देव भी प्रभावित कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपको झूठ नहीं बोलना है। कोई भी काम कर रहे हो, चाहे दाम्पत्य जीवन में हो, चाहे आप पार्टनरशिप में हो, चाहे किसी भी तरह, आपको झूठ नहीं बोलना है। यदि आप झूठ का सहारा लेंगे तो आप फंस सकते हैं। आप कोशिश करेंगे कि मैं झूठ बोल के इस स्थिति को कंट्रोल कर, कर लूं और बेहतर बना लूं, परंतु संभावनाएं हैं कि आप और भी ज़्यादा उसमें फंस जाएं। साथ में आपको अपने संतान के प्रति सावधान रहना होगा। संतान के प्रति कुछ मनमुटाव की स्थिति बन सकती है। जो लोग संतान की प्लानिंग कर रहे थे उनके लिए अभी थोड़ा सा रुकने का समय है, थोड़ा सा आपको धैर्य रखना होगा। इसके अलावा जो आपके आय के मार्ग हैं वो बाधित ना होने पाए, इसके लिए प्रयत्न करना होगा। मैंने बताया कि आय के मार्ग खुलेंगे, परंतु साथ में शनिदेव की भी दृष्टि है, तो इसलिए आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा सावधानी रखनी होगी। और बैंक बैलेंस, बैंक बैलेंस में भी यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना होगा, खासकर इस बात का ध्यान रखें कि ट्रांजैक्शन जब करते हैं, किसी को पैसे का देन लेन करते हैं, चाहे वो ऑनलाइन हो ऑफलाइन हो, वहाँ पर विशेष सावधान रहें, सतर्क रहें, कहीं आपके साथ फ्रॉड ना हो जाए, आपको कुछ नुकसान ना हो जाए, इस बात का ध्यान रखिए। और जो लोग इन्वेस्ट करते हैं, जैसे शेयर मार्केट, अन्य अन्य अलग-अलग जगह इन्वेस्ट करते हैं, इस समय बहुत ज़रूरी है कि आप सावधान हो जाएं, क्योंकि इस समय थोड़ी सी कहते हैं ना, सावधानी हटी कि दुर्घटना घटी, ऐसा समय है। परंतु इसमें डरने की बात इसलिए नहीं है कि मंगल बहुत कुछ संभाल रहे हैं, और भी जो 5 से 6 मैंने राजयोग बताए वो काफ़ी हद तक स्थितियों को संभाल रहे हैं। एक तरफ शनि अपनी स्थितियों अस्त हो रहे हैं ग्यारह फरवरी को, तो वो थोड़ा सा कमज़ोर कर रहे हैं स्थितियों को, परंतु यहाँ पर शनि संभाल रहे हैं। और सूर्य का पंचम भाव में होना बहुत श्रेष्ठ माना जाता है।
तो ये भी अच्छी स्थिति है। और जब 19 फरवरी को बुध आ जाएंगे सूर्य के साथ तो बुधादित्य योग का निर्माण, और शनि भी रहेंगे तो व्यापार योग का भी निर्माण हो जाएगा। तो एक तरफ व्यापारियों के लिए शनिदेव समस्याएं खड़ी कर रहे हैं तो दूसरी ओर व्यापार योग बना रहे हैं। इसलिए बहुत डरने की जरूरत नहीं है, जरूरत है कर्म करने की और आगे बढ़ने की। आइए अब हम जान लेते हैं उपाय। उपाय से पहले एक बात और मैं बता दूं हमेशा की तरह कि आप अपनी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थितियों को जरूर चेक कर लीजिए, या तो अपनी कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं। तो आइए उपाय जान लेते हैं। तो उपाय के रूप में कहा जाए तो भगवान नारायण और माता लक्ष्मी की आराधना करना सर्वश्रेष्ठ रहेगा। भगवान नारायण को तुलसी का अर्चन करना, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना और कनक धारा का पाठ कर सकते हैं। इससे भी आपके जीवन में जो ये समस्याएं हैं वो काफ़ी हद तक दूर होंगी। और हनुमान जी की भी आराधना करें, हनुमान चालीसा का भी पाठ करें और ओम श्री महालक्ष्मी नमः इस मंत्र का भी जप आप कर सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो आपके जीवन में यदि ऐसी कोई समस्याएं थी तो ये उपाय जरूर करें और कमेंट में जय माँ लक्ष्मी और हरि ओम जरूर लिखें। हम क्योंकि भगवान नारायण और माता लक्ष्मी की विशेष रूप से आराधना करने वाले हैं, तो लिखने के साथ आपको स्मरण भी करना है। और आपके जानकारी के लिए मैं बता दूं कि आप लोगों के बहुत सारे प्रश्न रहते थे वास्तु से संबंधित, समुद्रिक शास्त्र से संबंधित, पूजा पाठ से संबंधित और अंक ज्योतिष से संबंधित। तो इनके सभी के चैनल मैंने बना दिए हैं और लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो ज़रूर जाके चेक करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।